कि गुद्मॉनिंग जैसे हम आपको बता चुके हैं कि क्या है अब हमानी स्रीज पर हम पहुंच गया है तो मैंने कहा करें लिमिट फिर थुड़ा में कंटिनेटी के बारे में डिसकस करा और नाव बिसकस अबाउट डियर डिफरेंसिबिलिटी बहुत इंपॉर्टन टॉपि इसका जो में फिजिकल सिग्निफिकेंस डिफरेंसिबिलिटी का वह आपके साथ इसको कैसे अब हमने रहें कि आप से बता रहा हूं कि आप हमने रहें कि आप का लिमीट पढ़ा तो लिमीट कर दिया लिमीट एकिवल दो रहाएं दिर्टॉ लिमीट एकल नहीं होगी तो लिमीट एकिस्ट नहीं करेंगे ऐगे प्रबेटाइब जाएब आप दिए फॉंटिवेटान आप तो आप अप अगर मांगें जी में एक कर्व लेगा हूं जो क्या है जो कर्व जो है कार्विक एक कॉंटिनियस कर्व तो अब इस पर भी प्रीज क्या है एक वाइब लियागती और जिसमें कोडिनेट पहने लिए C और क्या ले गया That is Fc लिए आप इसको यहां पर लेगा यह लिए लिए इसको ऐसे किया इसको यहां इसको एसे क्यों यह हो सब आपके पास कितना यह रहाब गॉड बन जाएगा आपके इसको कोडिनेट है यह बोजाएंगा आपके सी माइनस एच और यहां पर की पॉइंट आपके लिया और यहां पर की कॉइंट तो जाएंगे एक के एफ सी प्लस एच कॉमा और यह हो जाएगा सी प्लस एच कॉमा एफ सी प्लस एच की करण है मैंने निकाला स्लोफ ऑफ slope of chord PQ PQ slope जो यह PQ है इसका मैंने slope of chord PQ अगर आप निकालेंगे तो वो आपका कितना हो जाएगा formula हमारे पास है Y2-Y1 upon X2-X1 तो point कितने हैं यह हो जाएगा X1-Y1 यह हो जाएगा X2-Y2 यह जो point है हमारे पास कितना है P के point है हमारे पास P कितना है C This is FC और यह जो point है क्योंके कितना C-H और यह कितना हो जाएगा FC-H यह हो जाएगा आपका कितना यह P है यह Q है This is X1, Y1, X2 and then Y2 तो यह कितना हो जाएगा This is Y2 Y2 कितना हो जाएगा FC-H minus fc upon ये कितना हो जाए एक x2 x2 हो जाएगा c minus h minus x1 तो कितना हो जाएगा c c से c cancel हो गया तो ये आगे आपका slope of chord pq तो slope of slope of chord pq तो pq का slope कितना आगे आपके पास fc minus h minus fc upon minus h this is equation first similarly we can find the chord of pr so slope of slope of chord pr तो pr का slope आप निकालीगी तो मैं डायेक निकाल गाहा हूं तो जाएगा x1 y1 this is x2 y2 y2 minus y1 y2 minus y1 जाए fc plus h minus fc upon c plus h minus कितना जाएगा c plus h minus c c plus h minus c c से सी केंसिल हो जाएगा so this is equation to you अब करना क्या है तो कि we want to check क्या है जो हम देख रहे हैं हम क्या है डिफरेंसिबिलेटी पढ़ रहे हैं तो मैंने कहां यह function कैसा function है continuous function है तो continuous function की मैंने आपको विसेस्ता बताई थी कि उसकी left hand limit, right hand limit किसके बरादर होती है lettuce fc के बरादर होती है तो यानि कि अगर हम इसको इस तरीके से अप्रोच कराएं यानि कि left hand limit आप इसको लेंगे यह q जो है p कि तरफ रच करें कि यह point है यह point है जहां पर हमारी है tangent आ लिए है तो अगर यह q जो है p कि तरफ रच करें q कि कि तरफ रच करें p कि तरफ रच करें यहия किस किस कि तरफ हो जाएगा that is left hand limit चो कि यहान मीके minus यह c धा यह c minus h C minus H C minus H तो अगर Q towards P लेकिन उसके लिए क्या होना है जिए अगर ये Q P की तरफ approach कब करेगा जब ये H का जो gap ये क्या होगा? 0 होगा जब H क्या होगा? 0 होगा तो इसलिए क्या हो जाएगा? This is, ये कितना हो जाएगा? इसको आप क्या लिख सकते हैं? ये limit Q tends to P जो हो जाएगा आपका ये आपका Q towards P लेफ्ट हैं लेफ्ट हैं की तरह आप अगर इसको consider करते हैं लेफ्ट हैं की तरह आप इसको consider करते हैं तो ये कितना होगा? ये इसके लिख सर्थ है कि limit H का क्या होना पड़ेगा? That is, ये जो limit है जी, gap है, functions का H उसको क्या होना पड़ेगा? भी जे जाएगा नहीं है H इसको क्या होना पड़ेगा जीरो तो ये आ लेगा आपका कितना? This is F C minus H minus F C upon upon कितना लेगा? This is minus H ऐसे ही आप यहां R से P की तरफ आए If you are going to approach is R towards P R को P की तरफ एप्रोच करते हैं ये क्या है? राइट है ये क्या होना पड़ेगा आपका तो ये कितना हो जाएगा? R tends to P R किसको tends करे? R P को करें ये कि फिर मैंने का this gap ये जो H का gap होना चाहिए तो ये क्या होना चाहिए? लटस जीरो तो ये क्या हो जाएगा? This is limit H tends to 0 तो ये हो जाएगा आपका FC प्लस H माइनस FC अब आप देख रहे हो होगे क्योंकि आपको पता है वेने functions कैसा आजिल करा था continuous function आजिल करा था So we know that in case of the continuous function जो है वो क्या होता है? ये जो दोनों limit है ये आपकी क्या हो जाएगे? left hand limit और right hand अगर आप इसको क्योंकि मुझे इसको क्या करना है? ये left hand से यहां तक approach कर रहा है और right hand से यहां तक point P तक approach कर रहा है तो अगर आप limit का भी concept लगाते हैं क्योंकि ये यहा है this is left hand limit this is right hand limit ये दोनों आपस में क्या हो जाएगे? बराप हो जाएगे तो उस case में ये क्या हो जाएगा आपके पास? कि limit limit h tends to 0 f c minus h minus f c upon minus h is equal to limit h tends to 0 this is f c plus h minus f c upon h अब क्या होगा? जब क्यों पी की तरफ आगया रबी पी की तरफ आगया तो यहां पर जब हो जाएगे तो यह क्या जाएगा? एक tangent आजएगा यहां पर आपके क्या जाएगा? tangent आजएगा इक point p पर tangent ड्रॉच हो जाएगा और वो tangent जो है क्या है? कि अगर यह tangent क्या होता है? इस particular p point पर यूनीक टेंजेंट क्छा एक अकेला टेंजेंट होगा तो इसका क्या मतलब जाएगा वह कवी यह यह चैनल क्या होसती है तो ग्राइब draw होगी तो इसका मतलब क्या होगी एthis is what इस पो हम क्या लटे हैं लट है left-hand derivative and this is we have right-hand derivative एक यूरे म्य टंजट का है यूद unit tangent at point p पर आपने क्या कड्डिया यू ज़ने तो इसका मतलब क्या होगी मैं तो this function is fx it is इसको क्या करते हैं इसलिए जब हम फंक्शन को चेक करते हैं इसके बारे में आपको इसी में आपको एक दो पूश्यन भी बता हुआ लेकिन आप इसको देखेंगे कि आपको अब एक बार मैं दोवारा पूबर रिपीट कर देता हूं मैंनि क्या लिया था पॉइंट की सी एक एक यू यह सी माइस है एफ सी प्लस है इस प्लस है इसका स्लोप निकाला अब यह क्यू जो है पी की तरह करेगा तो बीहेव करें और और यह करा आपने तो लेंगि अब यह तरह सकता है एक जिरो हो जहें तो यह क्या बनीजा आपका यह लेफ हैंट और यह राइट अब आपको पता है कि यह दोनों लिमिटिंग यह यहां पर आएगा यूडिक टेम्ट आपको ड्रॉब करना है तो यह कितना हो जाए तो फॉन एकोल रखे और देडिस ले तो अब तो क्या होगा है यहां से यह पता करिया कि फंक्षन था इस डिफ्रेंट इस इकल दो सी विद्फ्रेंट अब आपके सामने चाहर पूंक्षन रख रहा हूं कि मैं इक आपको कर्देशन बता रहा हूं कि क्या इहां करना है कि मैंने कल बताया था क्या होते हैं जो पर बगेर लिफ्ट करें वे फंक्षन क्या हो जाएगा तो जैसे यह फंक्षन है तो आपको पता है यह जीरो पर क्या है फंक्षन क्या है इस इस नहीं है अगर किसी फंक्षन में किसी में आपको आजये क्या आएं तो वह फंक्षन उस पर टिकुलर पॉइंट पर यह डायेक प्रिच्छन्दी का एक तरीका है प्रिच्छन में पर टिकट्बर पॉइंट पॉइंट आजाये तो फंक्षन क्या रहा नहीं होगा और यह ऐसे नहीं तो आपको पता एक हो जाएगा और यहां उनकर ऐसे नियुक्त करने कि यह एक वैएक होना चाहिए यहां पर आप देखेंगे कि अगर इसको निकल रहा है तो वैसे लेफ्ट हैं तो क्या दिए तो क्या दिए यह क्या दिए यह यहां पर इसका जोब है यह वाइज होता है यह इकल टू एकल टू एन एकल टू एकल टू एन प्लस तो एन की जिए पर माइनस वन और यहां की जिए कि पैंड़ एस वन तो कहनी का और नहीं होगा अब आप इसको देखेंगे तो यह इसकी हुए है फंक्शन जो है f x तो यहां सिस्थागत प्लस यह दो कर Dewegal सब्सक्राम आप पर इसकी होगी फोम्सी बदोड़ युग का मतलब तो यहां पर यूनिक टैंगें यहां पर भी ड्राउ नहीं सकती तो एफ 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 इस नॉट डिफरेंशियवल आट एक्स इकल टू अब आप इसको देखें फंक्शन को तो यह फंक्शन यहां पर रहाना आएगा ऐसा आप देखिए यह फंक्शन ब्रेक है यह ऐसा जा और यहां पर ऐसा जा रहा है तो आपको पता है ब्रेक वादा फंक्शन है तो तो नहीं है तो इस फंक्शन को अगर अईसा और आपने क्या करिब इसको आपको 코neur point मिन जाएंगे तो वो जो होगा differentiable नहीं इसका corner point मिलंगे आपको यहां पर क्या मिलंगे corner point क्या मिलंगे corner point तो यानि एक से दिकाए to one पर function क्या नहीं है differentiable नहीं है continuous यह है तो आपको इसमें और अच्छी है all every differentiable function differentiable function जो function differentiable होता है वो continuous होता ही होता है। लेकिन जो function continuous है उसका differentiable होना जुरूरी नहीं है।सीदгов मैंने आपको यह क्योंकि इसमें क्या वागयाया सब्सक्राइब करें अब मैं next जो लेके आ रहा हूँ differentiation के question आ रहा हूँ इस पर left hand derivative, right hand derivative के तो आप इस पूरी series को देखे आपको काफी अच्छे लगेंगे like करें चैनल को subscribe करें और share करें